मेरे पहरे देश्वासियों, नमस्कार, आज हम मन की बात के 96 एपिसोड में साथ जूट रहे हैं, मन की बात का अगला एपिसोड वर्ष 2023 का पहला एपिसोड होगा, आप लोगों ने जो संदेश भेजे, उनमें जाते हुए 2022 के बारे में बात करने को भी बड़े आग्रह से कह अतीत का आवलोकन तो हमेशा हमें वर्तमान और भविश्य की तैयारियों की पेरिणा देता है, 2022 में देश के लोगों का सामर्थ, उनका सहयोग, उनका संकल्प, उनकी सफलता का विस्तार इतना ज्यादा रहा कि मन की बात में सभी को समेटना मुश्किल होगा, 2022 वाकई, कई माईनों में बहुत ही प्रेरक रहा, अध्भूत रहा और्गैनिक फार्मिंग करेंगे तो सिर्फ आपकी ही सेहत ही नहीं, बलकि आपके पैसों की सेहत भी अच्छी रहेगी, और्गैनिक फार्मिंग सीखनी है, तो फ्रीडम आपको अभी डाउनलोड करो इस साल भारत ने अपनी आजादी के 75 वर्ष पूरे किये, और इसी वर्ष अम्रित काल का प्रारंब हुआ, इस साल देश ने नई रप्तार पकड़ी, सभी देश वाच्छों ने एक से बढ़कर एक काम किया, 2022 की विभिंद सपलताओं ने आज पूरे विश्व में भारत के लिए एक विशे स्थान बनाया है, 2022 याने भारत द्वारा दुनिया की पाँचवी सबसे बड़ी अर्थेववस्ता का मुकाम हांसिल करना हुआ, 2022 यानी भारत द्वारा 220 करोड वैक्सिन का अब विश्वस्लिय आंकड़ा पार करने का रेकॉर्ड, 2022 याने भारत द्वारा निर्यात का 400 बिलियन डॉलर का जादू यांकड़ा भार कर जाना, 2022 यानी देश के जन जन द्वारा आत्मन निर्भर भारत के संकल्प को अपनाना जी कर दिखाना, 2022 यानी भारत के पहले स्वदेशी एरक्राप केरियर आइनेस विक्रांत का स्वागत, 2022 यानी स्पेस, ड्रोन और डिफेंस सेक्टर में भारत का पर्चम, 2022 यानी हर ख्षेतर में भारत का दमखम, खेल के मैदान में भी जाहे कॉमन वेल्ट गेम्स हो, या हमारी मैला होके टीम की जीत, हमारी युवाओं ने जबर जस्त सामर्त जिखाया, साथियों इन सब के साथ ही साल 2022 एक और कारण से हमेशा यात किया जाएगा, ये हैं एक भारत, स्रेष्ट भारत की भावना का विस्तार, देश के लोगों ने एकता और एक जुड़ता को सेलिबरेट करने के लिए भी, कई अध्भुत आयोजन की, गुजरात के माधोपूर मेला हो, जहां रुक्मनी विभा और भगवान क्रश्ण के पुर्वत्तर से समंदों को सेलिबरेट किया जाता है, या फिर काशी तमिल संगमम हो, इन परवों में भी एकता के कई रंग दिखे, 2022 में देश्वासियों ने एक और अमर इतिहास लिखा है, अगस के महने में चला हर घर तिरंगा भ्यान भला कौन भूल सकतना है, वो पल थे, हर देश्वासि के रंग्टे खड़े हो जाते थे, आज़ादे के 75 वर्ष के इस अभ्यान में पुरा देश तिरंगा मै हो गया, 6 करोड से जादा लोगों ने तो तिरंगे के साथ सेलफी भी भेजी, आज़ादी का ये अमरित महोसव अभी अगले साल भी ऐसे ही चलेगा, अमरित काल के निवत को और मजबुत करेगा, साथियों, इस साल भारत को G20 समू की अध़क्स्ता की जिम्मेदारी भी मिली है, मैंने पिछली बार इस पर विस्तार से चर्चा भी की थी, साल 2023 में हमें G20 के उत्सा को नई उंचाई पर लेकर जाना है, इस आयोजन को एक जन आंदोलन बनाना है, मेरे पहरे देशवाश्यों, आज दुन्या भर में धुम धाम से क्रिस्मस का तेवहार भी मनाये जा रहा है, ये जिसस क्राइज के जीवन, उनकी सिक्षाओं को याग करने का दीन है, मैं आप सभी को क्रिस्मस की धेर सारी शुब कावनाये देता हूँ, साथियों, आज हम सभी के स्रद्धे, अटल विहरी वाश्पाई जी का जन्मदीन भी है, वे एक महान राजनेता थे, जिनोंने देश को असाधारन नेत्र तो दिया, हर भरतवासी के रदे में उनके लिए एक खास थान है, मुझे कोलकाता से आस्था जी का एक पत्र मिला है, इस पत्रे में उन्होंने हाल की अपनी दिल्ली यात्रा का जिक्र किया है, वे लिखती हैं कि इस दोरान उन्होंने पी-एम मुझेम देखने के लिए समय निकाला, इस मुझेम में उन्हें अटल जी की गैलरी खुब पसंद आई, अटल जी के साथ वहाँ खिची गई तस्वीर तो उनके लिए यादगार बन गई है, अटल जी की गैलरी में हम देश के लिए उनके बहुमुल्य योगदान की जलक देख सकते हैं, इंफ्रास्रक्चर हो, शिक्षा या फिर विदेश निते, उन्होंने भारत को हर ख्षेत्र में नई उचायों पर ले जाने का काम किया, मैं एक बार फीद, अटल जी को रदेश से नमन करता हूँ, साथियों, कल 26 दिसंबर को दीर बाल दिवस है, और मुझे इस आउसर पर दिल्ली में साहिब जादा जुरावर सींजी और साहिब जादा फतेश सींजी की शहादत को समर्पित एक कारकम में सामिल होने का सौभागी मिलेगा, देश साहिब जादे और माता गुजरी के बलिदान को हमेशा याद रखेगा, मेरे प्यारे देश्वासियों, हमारी यहां कहा जाता है सत्यम किम प्रमाणम, प्रत्यक्षम किम प्रमाणम, यानि सत्य को प्रमाण की आवश्यक्ता नहीं होती, जो प्रत्यक्षम है उसे भी प्रमाण की आवश्यक्ता नहीं होती, लेकिन बाद जब आधुनिक मेरिकल साइंस की हो तो उसमें सबसे महत्वपण होता है प्रमाः, एविडेंस सद्यों से भारतिये जीवन का हिस्सा रहे, योग और आयरुवेज जैसे हमारे सांस्त्रों के सामने एविडेंस बेश, रीसर्ट की कमी हमेशा हमेशा एक चुनवती रही है परिनाम दिखते हैं, लेकिन प्रमाः नहीं होते हैं लेकिन मुझे खुशी हैं कि एविडेंस बेश मेडिसिन के यूग में अब योग और आयरुवेज आधुनिक यूग की जांच और कसोटियों पर भी खड़े उतर रहे हैं आप सभी ने मुंबई के टाटा मेमोरियल सेंटर के बारे में जरूर सुना होगा इस संस्तान ने रिसर्च, इनोवेशन और कैंसर केर में बहुत नाम कमाया है इस सेंटर द्वारा की गई एक इंटेंसिव रिसर्च में सामने आया है कि ब्रेस कैंसर के मरीजों के लिए योग बहुत जादा असरकारी है टाटा मेमोरियल सेंटर ने अपनी रिसर्च के नतीजों को अमेरिका में हुई बहुत ही प्रतिष्टित बेस कैंसर कांफरनस पर प्रस्तुत किया है इन नतीजों ने दुनिया के बड़े बड़े एक्सपर्ट का ध्यान अपनी तरफ खीचा है क्योंकि टाटा मेमोरियल सेंटर ने एविडनस के साथ बताया है कि कैसे मरीजों को योग से लाव हुआ है इस सेंटर की रिसर्च के मुताबिक योग के नियमित अभ्यास से ब्रेस कैंसर के मरीजों की बिमारी के फिर से उभरने और मुर्त्यू के खत्रे में 15 प्रतीशत तक की कमी आई है भारतिय पानपारी चिकित्सा में यह पहला उदारण है जिसे पस्चिमी तोर तरीकों वाले कड़े मानकों पर परखा गया है साथी यह पहली स्टडी है जिसमें ब्रेस कैंसर से प्रभावी महिलाओं में योग से क्वालिटी ओप लाइफ के बहतर होने का पता चला है इसके लॉंग टम बेनिफिट्स भी सामने आये हैं टाटा मेमोरियल सेंटर ने अपनी स्टडी के नतीजों को परिस में हुए यूरोपियन सोसाइटी ओफ मेडिकल अंकलोजी में उस सम्मिलन में प्रस्तित किया है साथियों आज के यूग में भारतिय चिकत्सा पद्धतियां जितनी जादा एविडेंस बेज होगी उतनी ही पूरे विश्व में उनकी स्विकारिता बढ़ेगी इसी सोच के साथ दिल्ली के एम्स में भी एक प्रयास किया जा रहा है यहां हमारी पारंपारिक चिकत्सा पद्धतियों को वेलेडेट करने के लिए 6 साल पहले सेंटर फर इंट्रिगेटिव मेडिसीन और रिसर्च की स्थापना की गई इसमें लेटेस्ट मोडन टेक्निक्स और रिसर्च मेथर्स का उप्योग किया जाता है यह सेंटर पहले ही प्रतिष्ठीत अंतराष्ट्य जनर्नल्स में 20 पेपर प्रकासित कर चुका है अमेरिकन कॉलिज अब काडियोलोजी के जनर्नल में प्रकासित एक प्रेपर में सिंगपी से पीडिद मरीजों को योग से होने वाले लाप के बारे में बताया गया है इनके अलावा कई और बिमारियों में भी योग के बेनिफिट्स को लेकर स्टडी की जा रही है जैसे हाट डिसीज, डिप्रेशन, स्लीप डिसॉर्डर्स और प्रेगनेंसी के दौरान महिलाओं को होने वाली समझ जाए साथियों, कुछ दिन पहले ही मैं वर्ल्ड अउर्वेट कॉंग्रेस के लिए गोवा में था इसमें 40 से जादा देशों के डेलिगेट सामीर हुए और यहां 550 से अधिक साइन्टिफिक पेपर्स प्रेजन्ट के गए भारत सहीत दुनिया भर की करीब 215 कंपनियों ने यहां एक्जिबिशन में अपने प्रोडक्स को डिस्प्ले किया चार दिनों तक चले इस एक्षपो में एक लाग से भी अतिक लोगों ने आउर्वेट से जुड़े अपने एक्षप्रियन्स को एंजोई किया आउर्वेट कॉंग्रेस्ट में भी मैंने दुनिया भर से जूटे आउर्वेट एक्षपर्स के सामने एविडेंस बेज रिसर्च का आगरत दोहराया जिस तरह कोरोना वैस्विक महामारी के समय में योग और आउर्वेट की शक्ति को हम सभी देख रहे हैं उसमें इन से जुड़ी एविडेंस बेज रिसर्च बहुती महत्वपुन साबित होगी मेरा आप से भी आगरह है कि योग और आउर्वेट और हमारी पारमपारिक चिकित सा पद्धतियों से जुड़े हुए ऐसे प्रयासों के बारे में अगर आपके पास कुछ जानकारी हो तो उन्हें सोचिल मीडिया पर जरूर शेर करें मेरे पैरे देश्वासियों बीते कुछ वर्षों में हमने स्वास्त खेत्र से जुड़ी कई बड़ी चुनोतियों पर विजय पाई है इसका पूरा स्रे हमारे मेडिकल एक्सपर्ट्स, साइंटिस्ट्स और देश्वासियों की इच्छा शक्ति को जाता है हमने भारत से स्मॉल पॉक्स, पोलियो और गीनी वाम जैसी बिमारियों को समाप्त करके दिखाया है आज मन की बात के स्रोताओं को मैं एक और चुनोति के बारे में बताना चाहता हूँ जो अब समाप्त होने की कगार पर है ये चुनोति हैं, ये बिमारी हैं, काला जार इस बिमारी का परजी भी सेंट फ्लाए, यानि बालू मक्खी के काटने से भैलता है जब किसी को काला जार होता है, उसे महिनों तक बुखार रहता है खुन की कमी हो जाती है, शरीर कमजोर पड़ जाता है, और बजन भी घड़ जाता है ये बिमारी बच्चों से लेकर बड़ों तक किसी को भी हो सकती है लेकिन सबका प्रयास से काला जार नाम की ये बिमारी अब तेजी से समात होती जा रही है कुछ समय पहले तक काला जार का प्रकौप चार राज्यों के पचास से अधिक जीलों में फैला हुआ था लेकिन अब ये बिमारी बिहार और जारखन के चार जिलों तक ही सिमट कर रह गई है मुझे विश्वात है बिहार जारखन के लोगों का सामर्थ उनकी जागरुकता इन चार जिलों से भी काला जार को समाप्त करने में सरकार के प्रयासों को मदद करेगी काला जार प्रभावित छेत्रों के लोगों से भी मेरा आगरह है कि वो दो बातों का जरूर ध्यान रखे एक है सेंट फ्लाय या बालू मक्षी पर नियंत्रा और दूसरा जल्द से जल्द इस रोग की पहचान और पूरा इलाज काला जार का इलाज आसान है इसके लिए काम आने वाली दवाएं भी बहुत कारगर होती है बस आपको सतर्क रहना है बुखार हो तो लापरवाही ना बरते और बालू मक्षी को खत्म करने वाली दवाईयों का छिड़काव भी करते रहें जड़ा सोचिये हमारा देश जब कालाजार से भी मुक्त हो जाएगा तो यह हम सभी के लिए कितनी खुशी की बात होगी सबका प्रयास की इसी भावना से हम भारत को दो हजार पचीस तक टीबी मुक्त करने के लिए भी काम कर रहें हैं आपने देखा होगा बीते दिनों जब टीबी मुक्त भारत अभ्यान शुरू हुआ तो हजारों लोग टीबी मरीजों की मदद के लिए आगे आए ये लोग निक्षे मित्रवन कर टीबी के मरीजों की देखभाल कर रहे हैं उनकी आर्थिक मदद कर रहे हैं जन सेवा और जन भागीदारी की यही शक्ती हर मुष्किल लक्ष को प्राप्त करके ही दिखाती है मेरे प्यारदेश सास्यों हमारी परंपरा और संस्कृति का मा गंगा से अटूट नाता है गंगा जल हमारी जीवन धारा का अभिन हिस्सा रहा है और हमारे सास्त्रों में भी कहा गया है नमामी गंगे तवपाद पंकजम सुर असुरई बंदित दिव्य रूपम भुक्तिम्च मुक्तिम्च दजासि नित्यम भाव अनुसारेण सदा नराणाम अर्था हे मा गंगा आप अपने भक्तों को उनके भाव के अनुरूप साउसारिक सूख आनंद और मोक्ष प्रदान करती है सभी आपके पवित्र चर्णों का बंदन करते है मैं भी आपके पवित्र चर्णों में अपना प्रणाम अर्पित करता हूँ ऐसे में सद्यों से कल कल बहती मा गंगा को स्वच्छ रखना हम सब की बहुत बड़ी जिम्मेदारी है इसी उद्देश के साथ आठ साल पहले हमने नमावी गंग्य अभियान की शुरुवात की थी हम सभी के लिए गवरों की बात है कि भारत की इस पहल को आज दुनिया भर की सरहना मिल रही है इनाइटेड नेशंस ने नमामी गंगे मीशन को एको सिस्टीम को रिस्टोर करने वाली दुनिया के टॉप टैन इनिशेटिव में शामिल किया है ये और भी खुशी की बात है कि पूरे भीशो के 160 ऐसे इनिशेटिव में नमामी गंगे को यह सम्मान मिला है साथियों नमामी गंग्य अभ्यान की सब्से बड़ी उर्जा लोगों की निरंतर सहवागिता है नमामी गंग्य अभ्यान में गंगा प्रहरियों और गंगा दूतों की भी बड़ी भूमी का है वे पैड लगाने, घाटों की सफाई, गंगा आरती, नुकर नाटक, पेंटिंग और कविताओं के जरिये जागरूकता फैलाने में जूटे हैं इस अभ्यान से बायो डाइवर्सिटी में भी काफी सुधार देखा जा रहा है हिल्सा मचली, गंगा डॉल्फिन और कछुओं की विविन प्रजात्यों के संख्या में काफी वृद्धी हुई है गंगा का एको सिस्टिम क्लीन होने से आजिविका के अन्य अउसर भी बढ़ रहा है यहां मैं जलज आजिविका मॉडल की चर्चा करना चाहूँगा बोर्ट सफारिज को 26 लोकेशन पर लॉंच किया गया है जाहिर है नमावी गंगे मिशन का विस्तार उसका दाइरा नदी की सफारिज से कहीं जादा बढ़ा है यह जहां हमारी इच्छा शक्ति और अथक प्रयासों का एक प्रत्यक्ष प्रमाण है वहीं यह परियावरन सवरक्षन की दिशा में विश्व को भी एक नया रास्ता दिखाने वाला है मेरे पैरे जैस्वासियों जब हमारी संकल्प शक्ति मजबूद हो तो बड़ी से बड़ी चुनोती भी आसान हो जाती है इसकी मिशाल पेश की है सिक्किम के थेगु गाउं के संगेश शेरपा जी ने हैं ये पिछले 14 साल से 12,000 फिट से भी जादा की उचाई पर परियावरन सवरक्षन के काम में जुटे हुई हैं संगेश जी ने सांसकृतिक और पवरानिक महत्व का सोमगो लेक उसे स्वच्छ रखने का बिड़ा उठा लिया है अपने अथक प्रयासों से उन्होंने इस ग्लेशियर लेक का रंग रूप ही बदल डा रहा है साल 2008 में संगेश शेरपाजी ने जब स्वच्छता का यह अभ्यान शुरू किया था तब उन्हें कई मुश्किलों का सामला करना पड़ा लेकिन देखते ही देखते उनके इस नेक कारियों में युवाओं और ग्रामिलों के साथ ही पंचायत का भी भरपूर सायोग मिलने लगा आज आप अगर सोमगोल लेक को देखने जाएंगे तो वहाँ चारों और आपको बड़े-बड़े गार्बेज बिंस मिलेंगे अब यहाँ जमा हुए कुड़े खचरे को रिसाइकलिंग के लिए भीजा जाता है यहाँ आने वाले परियटकों को कपड़े से बने गार्बेज बैक्ट भी दिये जाते हैं ताकि कुड़ा खचरा इधर उधर न फैके अब बेहत साफ सुत्री हो चुकी इस जील को देखे ले हर साल करी पाँच लाख परियटक यहाँ पहुँचते हैं सोमगो लेक के सवरक्षन के इस अनूठे प्रयास के लिए संगे शेरपाजी को कई संस्थाओं ने सन्मानित भी किया है ऐसी ही कोशिशों के बदौलत आज सिक्किम की गिंती भारत के सबसे स्वच्छ राज्यों में होती है मैं संगे सेरपाजी और उनके साथियों के साथ साथ देश भर में परियावारन समरक्षन के नेक प्रयास में जूटे लोगों के भी रज़े इससे प्रसंसा करता हूँ साथियों मुझे खुशी है कि स्वच्छ भारत मीशन आज हर भारतिय के मन में रचबच चुका है साल 2014 में इस जन अंदोलन के शुरू होने के साथ ही इसे नई उचाईयों पर ले जाने के लिए लोगों ने कई अनूठे प्रयास किये हैं में और ये प्रयास सिर्फ समाज के भीतर ही नहीं बलकि सरकार के भीतर भी हो रहे हैं लगातार इन प्रयासों का प्रनाम यह हैं कुडा कच्रा हटने के कारण, बिंजरूरी सामान हटने के कारण दप्तरों में काफी जगा खुल जाती है, नया स्पेश मिल जाता है पहले जगा के अभाव में दूर दूर किरायें पर दप्तर रखने पड़ते थे इन दिनों ये साफ सफाई के कारण इतनी जगा मिल रही है कि अब एक इस्थान पर सारे दप्तर बैट रहे हैं पिछले दिनों सूचना और प्रसारान मंत्राले ने भी मुंबई में, अमदाबाद में, कुलकता में, शेलों में, कई शहरों में अपने दप्तरों में भरपूर प्यास किया और उसके कारण आज उनको दो-दो-तीन-तीन मंजीले पूरी तरह नए सिरे से काम में आ सके ऐसी उपलब्द हो गई ये अपने आप में स्वच्छता के कारण हमारे संसाधनों का आप्टिमम उटिलाइजिशन का उत्तम अनुभवा रहा है समाज में भी, गाउं गाउं, शेहर, शेहर में भी उसी प्रकार से दप्तरों में भी ये भ्यान देश के लिए भी हर प्रकार से उप्योगी सिद्ध हो रहा है मेरे प्यारे देशवासियों हमारे देश में अपनी कला संस्कृति को लेकर एक नई जागरुकता आ रही है एक नई चेतना जागरित हो रही है मन की बात में हम अक्सर ऐसे उधारों की चर्चा भी करते हैं जैसे कला, साहित्य और संस्कृति समाज की सामोहिक पुंजी होते हैं वैसे ही इन्हें आगे बढ़ाने की जिम्मेदारी भी पूरे समाज की होती है ऐसा ही एक सफल प्रयास लक्षद्वित में हो रहा है यहां कलपेनी द्वित पर एक कलब है कुमेल ब्रदर्स चलेंजर्स कलब यह कलब युवाओं को स्थानिय संस्कृति और परमपारी कराओं के समरक्षण के लिए प्रेलित करता है यहां विवाओं को लोकल आर्ट कोलकली, परिचाकली, किलिपट्टू और पानमपारी गानों की ट्रेनिंग दी जाती है यानि पुरानी विरासत नई पीडी के हाथों में सुरक्षित हो रही है आगे बढ़ रही है और साथियों, मुझे खुशी है इस प्रकार के प्रयास देश में ही नहीं, विदेश में भी हो रहे है हाल ही मैं दुबई से खबर आई कि वहां के कालारी कलब ने Greenwich Book of World Records में नामदर्ज किया है कोई भी सोच सकता है कि दुबई के कलब ने रिकॉर्ड बनाया तो जो भारत से क्या समद दरसल ये रिकॉर्ड भारत की प्राचीन मार्शल आर्ट कलारी अप्र्टों से जुड़ा है ये रिकॉर्ड एक साथ सबसे अधिक लोगों के द्वारा कलारी के प्रदशन का है में प्रदर्शित किया इस आयोजन में चार साल के बच्चों से लेकर साथ वर्ष तक के लोगों ने कलारी की अपने शमता का बहतरी प्रदर्शन किया अलग-अलग पीडियां कैसे एक प्राचीन परंपरा को आगे बढ़ा रही हैं पूरे मनोयोग से बढ़ा रही है यह उसका अध्वुत उधारन है साथियों मन की बात के सुरुताओं को मैं करनाटका के गड़क जिले में रहने वाले कवेम्श्री जी के बारे में भी बताना चाहता हूँ कवेम्श्री दक्षिण में करनाटका की कला संस्कृति को पुरनर जीवित करने के मिशन में पिछले पचीस वर्सों से अनवरत लगे हुए हैं आप कल्पना कर सकते हैं कि उनकी तपश्या कितनी बड़ी है पहले तो वो होटल मेनेजमेंट के प्रोफेशन से जुड़े थे लेकिन अपनी संस्कृति और परमपरा को लेकर उनका लगाव इतना गहरा था को उन्होंने इसे अपना मिशन बना लिया उन्होंने कला चेतना के नाम से एक मन्च बनाया ये मन्च आज करनाटका के और देश-विदेश के कलाकारों के कई कारकम आविजित करता है इसमें लोकल आर्ट और कल्चर को प्रमोट करने के लिए कई इनोवेटिव काम भी होते हैं साथियों अपनी कला संस्कृति के प्रती देश वास्यों के उत्सा अपनी विरासत पर गर्व की भावना का ही प्रगटी करना है हमारे देश में तो हर कौने में ऐसे कितने ही रंग भिखरे हैं हमें भी उन्हें सजाने सभारने और समरक्षित करने के लिए निरंतर काम करना चाहिए मेरे पहरे देश वास्यों देश के अनेक खेत्रों में बांस से अनेक सुन्दर और उप्यों की चीज़े बनाई जाती हैं विशेस रुप से आदिवासिक खेत्रों में बांस के कुशल कारिगर कुशल कलाकार है जब से देश्ट ने बेंबू से जुड़े अंग्रीजों के जमाने के कानूनों को बड़ला है इसका एक बड़ा बाजार तयार हो गया है माराष्ट के पालगर जैसे क्षेत्रों में भी आदिवासी समाज के लोग बेंबू से कई खुबसुरत प्रोडक्स बनाते हैं बेंबू से बनने वाले बॉक्सिज, कुर्शी, चायदानी, टोक्रिया और ट्रे जैसी चीजे खुब लोगप्रिय हो रही है यही नहीं ये लोग बेंबू गास से खुबसुरत कपड़े और सजावर की चीजे भी बनाते हैं इससे आदिवासी महराओं को रोजगार भी मिल रहा है और उनके हुनर को पहचान भी मिल रही है साथियों करणाटका के एक दमपती सुपारी के रेसे से बनी कई यूनिक प्रोडक्स इंटरनेशनल मार्केट तक पहुचा रहे हैं करणाटका में शिवमोगा में ये दमपती हैं स्रीमान सुरेश और उनकी पत्नी स्रीमती मैथिली ये लोग सुपारी के रेसे से ट्रे, प्लेट और हैंडबेक से लेकर कई डेकोरेटिव चीजे बना रहे हैं इसी रेसे से बनी चपले भी आज खुब पसंद की जा रही हैं उनके प्रोडक्स आज लंदन और यूरोप के दूसरे बाजारों तक में बिक रहे हैं यही तो हमारे प्राकुरतिक संसाधनों और पारमपारी हुनर की खुबी है जो सब को पसंद आ रही है भारत के इस पारमपारी ज्यान में दुनिया सस्टेनेबल फ्यूचर के रास्ते देख रही है हमें खुद भी इस दिशा में जादा से जादा जागरुख होने की जरुद है हम खुद भी ऐसे स्वदेशी और लोकल प्रोडक्त इस्तिमाल करें और दूसरों को भी ये उपहार में दे इससे हमारी पहचान भी मजबूत होगी स्थानी अर्थ व्यवस्ता भी मजबूत होगी और बड़ी संख्या में लोगों का भविश्य भी उजवल होगा मेरे पहरे देश्वासियों अब हम दीरे दीरे मन की बात के सोवे एपिसोड के अभुत्पुर्व पढ़ाव के और बढ़ रहे हैं मुझे कई देश्वासियों के पत्र मिले हैं जिनमें उन्होंने सोवे एपिसोड के बारे में बड़ी जिग्यासा प्रकट की है सोवे एपिसोड में हम क्या बात करें उसे कैसे खास बनाएं इसके लिए आप मुझे अपने सुजाव भेजेंगे तो मुझे बहुत अच्छा लगेगा अगली बार हम वर्थ 2023 में मिलेंगे और गैनिक फार्मिंग करेंगे तो सिर्फ आपकी ही सेहत ही नहीं बलकि आपके पैसों की सेहत भी अच्छी रहेगी और गैनिक फार्मिंग सिखनी है तो फ्रीडम आपको अभी डाउनलोड करो मैं आप सभी को वर्थ 2023 की सुबकामनाईज देता हूँ ये वर्ष भी देश के लिए खास रहे देश नई उचाईयों को छुता रहे हमें मलकर के संकल्प भी लेना है साकार भी करना है इस समय बहुत से लोग छुट्टियों के मूर में भी है आप परवों को इन अवसरों क खूब आनन लीजिए लेकिन थोड़ा सतर्क भी रही है आप भी देख रहे हैं कि दुनिया के कई देशों में कोरोना बढ़ रहा है इसलिए हमें मास और हाथ दुलने जैसी सावधानियों का और ज्यादा धान रखना है हम सावधान रहेंगे तो सुरक्षित भी रहेंगे और हमारे उल्लास में कोई रुकावड भी नहीं पड़ेगी इसी के साथ आप सभी को एक बार फिर धेरो शुब कामना है बहुत बहुत धन्यवाद